क्या आपने कभी सोचा है कि जब कोई ट्रेन गुजरती है तो ठक ठक की आवाज क्यों सुनाई देती है चलो पता करते हैं आप जो आवाज सुनते हैं वह ट्रेन के पहियों और रेल की पट्रियों के टकराव से निकलती है जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ती है पाहिये रेल के साथ संपर्ग बनाते हैं जिससे लगातार तेजावाज उत्पन होती है ट्रेन के पाहिये आकार में थोड़ा शंकुया कार होते हैं जिन में अंदर की ओर एक छोटा व्यास होता है यह design ते करता है कि train ट्रेक पर बनी रहे हाला कि पट्रियां पूरी तरह से चिकनी नहीं होती है उनमें छोटी-छोटी खामियां होती है जैसे कि rail के जोड जो ठक-टक की आवाज पैदा करते हैं जब पहिया पट्री के जोड से ठकराता है तो यह थोड़े देर के लिए पट्री से उतर जाता है फिर वापस उपर आ जाता है जिससे एक अलग प्रकार की आवाज पैदा होती है जैसे ही train तेज स्पीड से चलती है यह आवाज तेज हो जाती है जिसके कारण लगाता ठक-ठक की आवाज सुनाई देती है